नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का Manoj study centre YouTube channel पे। दोस्तों, आज हम इस वीडियो में बात करेंगे यूपी पुलिस 2024 के एग्जाम में आपको तुक्का जो है कैसे लगाना चाहिए और कितने प्रश्नों में तुक्का मारना चाहिए। और एक प्रश्न जो है आपका दो नंबर का है, अगर निगेटिव मार्किंग की बात करेंगे तो आपका आधा नंबर कट जाएगा, 0.5 मार्क्स। अब यहाँ पर देखिए साठ प्लस साठ प्लस तीस ये जो लिखा है इसका क्या मतलब है, अभी हम आगे बात करने वाले हैं। सबसे पहले देखिए यहाँ पर दोस्तों, जो आपके जो प्रश्नों की संख्या होगी ना वो आपके टोटल 150 होगी, ठीक है ना। 150 प्रश्न होंगे और एक प्रश्न आपका दो नंबर का होगा, यानी आप ये कह सकते हैं टोटल पेपर जो है आपका 300 नंबर का होने वाला है। निगेटिव मार्किंग अगर बात करेंगे, निगेटिव मार्किंग की जब बात करते हैं ना तो यहाँ पर 0.5 मार्क्स कट जाएगा। 0.5 का मतलब होता है आधा नंबर आपका कट जाएगा। तो यहाँ पर अगर हम बात करेंगे कि अगर आपके दो प्रश्न मान लीजिए आपके सही हैं, है ना, दो प्रश्न अगर आपके सही हो जाते हैं तो आपके चार नंबर हो गए। अगर आपके मान लीजिए चार प्रश्न आपने अटेंड किया जिसमें से आपके दो सही है, दो प्रश्न आपके सही हैं, चार नंबर मिल गए। दो अगर आपके गलत हो गए ना तो आपके आधा आधा यानी एक नंबर आपका और कम हो जाएगा। यानी अगर आप दो प्रश्न सही करते हैं और दो गलत कर देते हैं तो आपको नंबर मिलेंगे सिर्फ तीन, ठीक है ना, तीन नंबर मिलेंगे। तो इस तरीके से आपकी नेगेटिव मार्किंग होने वाली है। आप समझ गए होंगे किस तरीके से होगा। और यहाँ पर सबसे पहले अगर हम बात करें कि जो 150 प्रश्न आपके होंगे ना, इसमें से आपके जो 75 प्रश्न है ना, इसमें आपके 38 और 37 जो आपका है ना जीके और हिंदी का, तो ये तो आपके 75 नंबर 75 प्रश्न आप मतलब कह सकते हैं कि जो 75 प्रश्न है आपके जीके और हिंदी के होंगे, जीके और आपके हिंदी के होंगे। और इसमें से अगर आप बात करेंगे 75 में से, इसमें जो आपके होंगे 55 प्रश्न जो है आपके रीजनिंग के आएंगे और बाकी जो आपके बचेंगे वो आपके क्या इसके आएंगे, वो आपके आ जाएंगे मैथ के, है ना। मैथ के आप मान सकते हैं आपके <clears throat> कितने 20 नंबर आप मान लीजिए 20 नंबर मैथ के रहेंगे और 55 नंबर आपके मतलब 55 प्रश्न आपके रहेंगे आपके रीजनिंग के, ठीक है ना। तो इस तरीके से आपके 150 मतलब टोटल प्रश्न होंगे और एक प्रश्न आपका दो नंबर का होगा। अब देखिए दूसरा सवाल है यहाँ पर कि यहाँ पर सबसे पहले अगर हम बात करें कि जो 150 प्रश्न होंगे उसमें सभी के सभी प्रश्न आपके कठिन तो होंगे नहीं, है ना। तो उसमें क्या है कि 60 प्रश्न जो है आपके इजी रखे जाएंगे, बिल्कुल इजी होंगे जो जनरली सभी कर लेंगे। और इसमें से आपके 60 प्रश्न जो हैं यहाँ पर इतना ही रेशियो लेके मॉडरेट आपका रखा जाएगा। और जो हार्ड प्रश्न आपके होंगे ना <clears throat> उनकी संख्या आपकी रखी जाएगी 30। विशेष समझ लीजिए, बिल्कुल यही आपका रेशियो रहेगा। 60 प्रश्न आपके इजी रहेंगे और 60 प्रश्न आपके मॉडरेट रहेंगे और हार्ड प्रश्नों की संख्या रहेगी 30। अब आपके पास देखिए 150 प्रश्न हो गए ना, आपको समय दो ही घंटे मिलेगा और आपको कैसे करना है इस चीज़ को समझ लीजिए। इजी प्रश्न जनरली सभी लोग कर लेंगे, है ना। मॉडरेट प्रश्न में 60 में से हम मान ले रहे हैं कि आपको 30 प्रश्न आते हैं, मतलब 30 परसेंट का मतलब 50 परसेंट इसके आ रहे हैं, मतलब 30 परसेंट आपको आ, 30 प्रश्न आ रहे हैं, 30 प्रश्न आपके नहीं आ रहे, ठीक है ना। ये 60 तो सभी लोग कर ही लेंगे। तो मान लीजिए 60 में से अगर आपने 30 और कर लिया तो आपके मान लो हो गए 90 प्रश्न। कितने हो गए? 90 प्रश्न हो गए ना। 90 प्रश्न अगर आप सही कर देते हैं तो आपके 180 नंबर आपके पक्के हो गए।
हम मान लेते हैं हार्ड प्रश्न तीस है, तीस में से अगर आप मान लेते हैं कि आप तीस में से अगर दस प्रश्न भी अगर कर ले रहे हैं तो आपके यहाँ पर बीस नंबर हो गए ना, तो इसी में बीस जोड़ देंगे तो ये आपका ओवरऑल हो गया दो सौ <clears throat> दो सौ मतलब नंबर आपके हो जाएंगे। तीन सौ में से आपका दो सौ नंबर आपका कन्फर्म हो जाएगा, ठीक है ना। तो इतना अगर आपको आ रहा है तो दो सौ नंबर तो आप आराम से ले आएंगे, ठीक है ना। अब देखिए यहाँ पर अब आपको 200 से काम नहीं चलने वाला, क्योंकि 200 से थोड़ा सा आपको ज़्यादा कुछ रिस्क लेना पड़ेगा, क्योंकि 200 नंबर करेंगे तो हो सकता है कुछ नंबर से अगर आपका सिलेक्शन नहीं होता तो फिर आपको अफसोस होगा, है ना। तो यहाँ पर आपको क्या करना है, जो बाकी जो 30 प्रश्न आपके हुए हैं, ठीक है ना, आप मान लीजिए 60 में से 30 आपने कर लिया, तो बाकी जो 30 प्रश्न आपके बचे हैं उसमें आप तुक्का जो है कुछ प्रश्नों में आप लगा सकते हैं, ठीक है ना। और इसके बाद जो हार्ड प्रश्न बचे हैं इसमें अगर आपको नहीं भी आ रहा है, मान लीजिए 30 प्रश्न में से आपको 10 या 20 नहीं आ रहे हैं, या बिल्कुल आपको किसी भी प्रश्न में कुछ भी समझ में नहीं आ रहा है कि ए सही है कि बी सही है कि सी सही है कि डी सही है, तो आप इसमें रिस्क मत लीजिए। लेकिन हाँ, जिन प्रश्नों में अगर आपको पता है कि इसमें अगर ऑप्शन मान लो ए सही है या बी, है ना, ए और बी में मान लीजिए कोई एक सही है, तो आप इसमें तुक्का बिल्कुल मार सकते हैं। अब बिल्कुल नहीं पता है, है ना, अगर बिल्कुल आपको नहीं पता है कि कौन सा विकल्प इसमें सही होगा तो फिर उसको आप रहने दीजिए। अगर आप 200 के नियरेस्ट अगर पहुंच रहे हैं प्रश्न तो थोड़ा बहुत रिस्क ले सकते हैं, है ना, थोड़ा बहुत रिस्क ले सकते हैं। और अगर आप 200 प्लस नंबर अगर आप 200 प्लस नंबर अगर आप ले आते हैं तो आप ये मान के चलिए कि आपका एक जो स्कोर होगा काफ़ी अच्छा स्कोर रहेगा, 200 प्लस ऊपर ही होने चाहिए। अगर आपके नंबर 200 से कम आ रहे हैं तो फिर तो आप तुक्का आपको लगाना ही पड़ेगा, फिर कुछ नहीं होने वाला है। तो विशेष ध्यान रखिए और <clears throat> कोशिश करिएगा कि जितने भी प्रश्न अगर आपके मतलब सही हो रहे हैं ना उनको पहले कर लीजिएगा, है ना। और थोड़ा सा जो क्वेश्चंस पढ़िएगा उसको स्पीड से पढ़िएगा, वो टाइमिंग का बहुत इशू रहेगा क्योंकि रीजनिंग का आपका टाइम ले लेगा, है ना। तो प्रश्नों को तेज़ी से पढ़िएगा और कोशिश करिएगा जो इजी प्रश्न सभी कर लेंगे। मॉडरेट जो प्रश्न है ना इसमें से अगर आपके तीस सही हैं और विकल्पों को विशेष देख देख लीजिएगा किसमें विकल्प ज़्यादा आपके सही आ रहे हैं। जैसे आपका मान लीजिए बी सी, है ना, इस तरीके से अगर एवरेज आ रहे हैं तो दूसरा विकल्प देखिए कौन सा नंबर विकल्प कम है तो उसी विकल्प को आपको भर देना है, क्योंकि आपको आप ऑफलाइन पेपर होगा, ओ एम आर सीट मिलेगी ना, तो आपको निशान से मालूम हो जाएगा, ठीक है ना। तो इसमें आप रिस्क ले सकते हैं, थोड़े बहुत हार्ड प्रश्नों में भी ले सकते हैं, मतलब ऐसा ना करिएगा कि पूरे के पूरे ही तुक्का मार दीजिएगा, ठीक है ना। तो कोशिश करिएगा कि तुक्का, देखो ऐसा नहीं है कि तुक्का काम नहीं करता है, कर भी जाता है, लेकिन अगर आपको तीस सही है ना तो आपको आइडिया लग जाएगा कि तीस प्रश्नों में कौन सा विकल्प जो है, मतलब एक एवरेज विकल्प रखा जाता है। जैसे मान लीजिए एक अगर आपके मान लीजिए इसमें अगर मान लेते हैं कि पंद्रह प्रश्न ए विकल्प के होंगे तो पंद्रह प्रश्न आपके बी विकल्प के होंगे, पंद्रह आपके सी के, है ना, कुछ एवरेज होता है। जब आप सही करेंगे ना तो आपको आइडिया लग ही जाएगा कि तीस प्रश्न में कौन से ज़्यादा विकल्प हमारे हो रहे हैं। मान लो तीस प्रश्न में अगर आपने देखा कि ए के विकल्प हमारे लगभग आपके आठ दस प्रश्न हैं, आठ दस उसके भी हैं, है ना, मतलब ये दस, मान लो दस अगर ज़्यादा अगर आपके ए के ज़्यादा सही हो रहे हैं, बी के ज़्यादा सही हो रहे हैं, तो आपको फिर सी लगा देना, क्योंकि सी के चांस ज़्यादा बढ़ जाते हैं, ठीक है ना। तो इस तरीके से आप आराम से लगा सकते हैं, कोई इसमें दिक्कत नहीं होगी।
और यहाँ पर कितने प्रश्नों को सही करना चाहिए, प्रश्नों की जब हम बात करेंगे कितने प्रश्न आपको सही करने चाहिए, तो कम से कम देखिए आपको हमने बताया ना, कम से कम आपका जो है ना यहाँ पर नंबर जो है 200 प्लस आपके नंबर होने चाहिए, 200 प्लस आपके होने चाहिए। और 200 प्लस के लिए हमने बता दिया ना कि जो 60 प्रश्न है ये तो आपको करने ही हैं, ये 60 तो करने ही है। इसमें जो आपका 60 जो आपका आएगा ना, इसमें अगर आप 30 अगर आपके सही हैं तो बाकी प्रश्नों में आप तुक्का लगा सकते हैं। जो आपके हार्ड प्रश्न आएंगे ना, इसमें ज़्यादा आपको रिस्क लेने की ज़रूरत नहीं है, अगर आ रहा है तो ठीक है। अगर आप इजी और मॉडरेट यही अगर अच्छे से कर लेंगे ना, और थोड़ा बहुत अगर आपने हार्ड कर लिया तो आपका काम हो जाएगा आराम से, है ना। हार्ड जो प्रश्न है आपके जो हैं कम से कम तीस तो रखे ही जाएंगे। अगर आपके यही सही अगर हो जाए ना साठ साठ एक सौ बीस ईजी और मॉडरेट, तो आपके पता है कितने नंबर हो जाएंगे, एक सौ बीस एक सौ बीस दो सौ चालीस आपके हो गए। दो सौ चालीस अगर आपके हो गए ना तो आपका सिलेक्शन कोई नहीं रोक सकता है। इसलिए हार्ड के चक्कर मत पड़िएगा। अगर आप इजी और मॉडरेट का कॉम्बिनेशन बना के अगर अच्छे से कर लेते हैं ना तो आपका सिलेक्शन जो है बिल्कुल अच्छे से हो जाएगा, ठीक है। इस तरीके से आपको करना है। तो पहले कोशिश करिएगा कि जो जो प्रश्न आपके सही हो रहे हैं उनको पहले करिएगा, और थोड़ा सा क्वेश्चन जो आप पढ़ेंगे, रीड करेंगे, उसको स्पीड से पढ़िएगा और अच्छे से पढ़िएगा, तो उसका भी आपको बेनिफिट देखने को मिलेगा। अब सबसे बड़ी बात है कि प्रश्न में जैसे पहला प्रश्न हमने कर लिया, फिर गोला भरे, तो गोला तभी भरिएगा जैसे मान लीजिए हिंदी का आपने पूरे कर लिया, पचहत्तर कर लिया ना, फिर आपने मान लो हिंदी पचहत्तर कर लिया, हिंदी और जीएस पचहत्तर कर लिया, तो उसके बाद ओ एम आर सीट उठाइए और फिर भरते चले जाइए, बी सी डी जो भी है। ऐसा मत करिएगा कि एक प्रश्न देख रहे हैं फिर भर रहे हैं, एक प्रश्न देख रहे हैं फिर भर रहे हैं। इसमें आपका जो है टाइम जो है बहुत ज़्यादा लगेगा, तो इसका भी विशेष ध्यान रखिएगा, है ना। पहले आप क्वेश्चंस एक साथ लगातार कर लीजिएगा, उसके बाद ही आप भरिएगा, है ना। क्योंकि कई बार क्या होता है ना, पहला प्रश्न किया नहीं, दूसरा गोला भरने लगे, फिर दूसरा किया गोला भरने लगे, इसमें आपका टाइम बहुत लगेगा। टाइम का भी मैनेजमेंट करना है। बहुत सारे लोगों के प्रश्न आ रहे होते हैं लेकिन टाइम मैनेजमेंट नहीं कर पाते, तो विशेष ध्यान रखिएगा, टाइम का भी मैनेजमेंट आपको बहुत अच्छे से करना है। बिल्कुल आप एक्टिव मोड पे एकदम पेपर जैसे मिले ना, आप अच्छे से क्वेश्चन को पढ़िएगा, जितना स्पीड से आप पढ़ सकते हैं क्वेश्चन अच्छे तरीके से, वो आपको बेनिफिट देगा। और पहले ईजी करिएगा, उसके बाद मॉडरेट, हार्ड नहीं आ रहा उसको बाद में देखिएगा, ठीक है ना। हो सकता है आपने ईजी मॉडरेट ही अच्छे से कर दिया ना, तो आपका सिलेक्शन हो जाएगा। ज़रूरी नहीं है कि आपको डेढ़ सौ में डेढ़ सौ ही करना है, आप एक सौ बीस, एक सौ तीस प्रश्न भी अटेंड कर देंगे ना तो आपका सिलेक्शन हो जाएगा। ये मानसिकता से मत पेपर दीजिएगा कि हमें डेढ़ सौ में डेढ़ सौ करना। अगर आपको एक सौ बीस तीस आपका प्रश्न बिल्कुल सही हो रहा है ना, तो आप रिस्क मत लीजिए, उतना ही कर दीजिए, आपका सिलेक्शन हंड्रेड परसेंट आपका हो जाएगा। चलिए यही आपको बताना था। सभी को बेस्ट ऑफ लक, सभी को धन्यवाद, सभी को जय हिंद, सभी को वंदे मातरम।